आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
एसिडिटी का। जब हमारी एसिडिटी ज़्यादा हो जाती है तो क्या होता है, देखो जब जब एसिडिटी ज़्यादा हो रही है मतलब H प्लस आयन की कंसंट्रेशन ज़्यादा हो रही है हमारे स्टमक में, तो आपको पता है हमारे स्टमक का एक पीएच होता है जिस पे नॉर्मल फंक्शनिंग होगी। तो पीएच से क्या होगा, अगर मैंने H प्लस की कंसंट्रेशन, H प्लस आयन की कंसंट्रेशन ज़्यादा कर दी तो वो हमारे पीएच जो नॉर्मल होगा उसको डिस्टर्ब कर देगा, ठीक है ना। तो इस वजह से क्या होता है, जो हमारे स्टमक की लाइनिंग होती है वहाँ पे क्या होता है, अल्सर्स क्रिएट हो जाते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा पेनफुल होता है, वहाँ पे स्वेलिंग हो जाती है, रेडिशनेस होती है। और इसके साथ साथ क्या होता है, hyperacidity के वजह से बहुत ही सीवियर स्टमक एक, वॉमिटिंग हो जाती है, और क्या हो जाता है, लॉस ऑफ एपिटाइट, हमें भूख नहीं लगती है तो न्यूट्रिएंट्स का इंटेक नहीं हो पाता है, जिसके वजह से क्या होता है, ये लीड करता है किस प्रॉब्लम में, इनडाइजेशन। इनडाइजेशन का मतलब डाइजेशन प्रॉपरली नहीं हो पाता है, इट लीड्स टू इंडाइजेशन, ठीक है। और सीवियर केसेस में, बहुत ही ज़्यादा मेजर केसेस में ये बहुत सीवियर अल्सर्स क्रिएट कर देता है, ठीक है। तो hyperacidity के आपको मैंने इतने सारे सिम्टम्स बताए, क्या कर रहा है ये, डाइजेस्टिव सिस्टम को प्रॉब्लम में कर रहा है, इम्यून सिस्टम को प्रॉब्लम में कर रहा है, तो इसके वजह से हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। और इससे बचने के लिए हम मेडिसिन्स जो लेते हैं वो होते हैं हमारे एंटा एसिड्स। वो क्या है, मतलब ये एसिड्स के अगेंस्ट वर्क कर रहे हैं, तो क्या करते हैं, एक तो ये H प्लस आयंस की कंसंट्रेशन को कम करते ही हैं और जो उसकी वजह से क्या हुए सिम्टम्स हुए हैं उनको भी क्योर करते हैं। तो कुछ एंटासिड्स के अगर मैं आपको नेम बताऊं तो रानिटिडिन होता है एक, हमारा ओमेप्राजोल, तो ये सारे हमारे क्या होते हैं, ओमेप्राजोल, ये सारे हमारे होते हैं एंटासिड्स, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।